अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो ये तय है कि आपके मन में भी UPSC का ख्वाब पल रहा है और सिर्फ आप ही क्यों, आपकी एज ग्रुप के 90% लोग यही सपना देख रहे हैं और एक दिन वो IAS, IPS officer बनेंगे, ऐसा सपना, और एक दिन उनके पास भी वो लाल बत्ती वाली गाड़ी होगी, एक सरकारी बंगला होगा, बंगले में कई नौकर चाकर होंगे और लाइफ एकदम सेट होगी। एक दिन आप इस देश का एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का एक पार्ट होंगे और एक दिन आप देश और समाज के भविष्य निर्माण के लिए काम करेंगे। तभी तो हर साल लगभग 10 लाख से भी अधिक लोग UPSC का फॉर्म भरते हैं और हर साल ये आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है। लेकिन आज हम जिस पॉइंट पर चर्चा करेंगे वो ये है कि आखिर ऐसा क्यों है कि हर साल UPSC का सपना देखने वालों की संख्या बढ़ रही है। नमस्कार, स्वागत है आपका Prabhat Exam के यूट्यूब चैनल पर। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आपको मिलती हैं सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां जो आपको किसी भी एग्जाम में सफल होने में काफ़ी मदद कर सकती हैं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमें लाइक और Subscribe जरूर कर लें और हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे इसके लिए बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की, जो है 90% छात्र UPSC के पीछे क्यों भागते हैं। IAS, IFS, IPS पदों के लिए दीवानगी समय के साथ बढ़ती रहती है। अब जरा खुद सोचिए, जब आप हाई स्कूल में थे तो ऐसे लोग का एक छोटा सा समूह था जो एक IAS या IPS अधिकारी के रूप में अपना करियर बनाना चाहते थे। अब जैसे जैसे आप कॉलेज में गए, ये संख्या अच्छे अंतर से बढ़ी और जैसे जैसे कॉलेज खत्म हुआ और आपके साथियों को एहसास हुआ कि उन्हें जीवन में कुछ करने की ज़रूरत है, आपके आसपास उम्मीदवारों की संख्या अचानक कई गुना बढ़ गई। अब UPSC के लिए मोटिवेशन हर किसी का पर्सनल मैटर होता है और ये सबके लिए अलग-अलग भी है, लेकिन फिर भी UPSC की परीक्षा अपने आप में मोटिवेशन के विस्तृत क्षेत्र ऑफर करता है और लगभग हर तरह के छात्र इसकी ओर आकर्षित हो ही जाते हैं। और वो क्यों है? पहला है पावर और रुतबा। तो नौकरशाह बनना कोई आसान बात नहीं है, इसीलिए आपको IAS अधिकारी बनने के साथ मिलने वाली शक्ति और प्रतिष्ठा से मोटिवेट होना बहुत ही सामान्य है। जिसके पास ये पावर होती है वो ना सिर्फ समाज बल्कि देश के महत्वपूर्ण फैसलों के लिए जिम्मेदार होता है। इसलिए देश के लाखों युवा इस पेशे के पीछे आकर्षित हो रहे हैं। और इसके अलावा एक और कारण जिसकी वजह से विद्यार्थी सिविल सेवा में IAS बनने के लिए जाते हैं और वो है समाज में उनका नाम, उनकी प्रतिष्ठा का बढ़ना। तो IAS बन जाने पर समाज में हर जगह आपका नाम होता है और आपको एक सम्मान की नज़र से देखा जाता है। IAS जैसे टॉप पोस्ट पर नौकरी मिलना काफ़ी सम्मान की बात होती है। हालांकि कई उम्मीदवारों के लिए ये कोई अ, मुख्य कारण नहीं होता है, मगर जाहिर सी बात है कि जब हम IAS जैसे पोस्ट की बात कर रहे हैं तो समाज में नाम और प्रतिष्ठा मिलनी तो स्वाभाविक ही है।
और इनफैक्ट सैलरी भी विद्यार्थियों के लिए एक प्रमुख कारण होती है आईएएस बनना चाहने वालों की, क्योंकि सैलरी वाइज भी आईएएस सबसे अच्छी सैलरी वाले सरकारी नौकरियों में आता है। आईएएस और इसके साथ साथ सिविल सेवाओं के अंतर्गत इनफैक्ट जितनी भी नौकरियां आती हैं उन सभी ही पदों पर सैलरी और उनके साथ मिलने वाले जो पर्क्स हैं, दूसरे तरह की जो सुविधाएं हैं, वो भी काफ़ी अच्छी रहती हैं। लाख रुपए या इससे ज़्यादा भी एक आईएएस की सैलरी होती है और इसके साथ साथ रहने का खर्च, आने जाने के लिए गाड़ी का खर्च, मोबाइल का खर्च और ये सब देखभाल के लिए जो कर्मचारियों का खर्च, ऐसी कई अन्य सुविधाएं सरकार की ओर से प्रोवाइड की जाती हैं। आईएएस में केवल आकर्षक वेतन, पद की सुरक्षा, कार्य क्षेत्र का वैविध्य और अन्य तमाम प्रकार की सुविधाएं ही नहीं मिलती हैं, बल्कि देश के प्रशासन में शीर्ष पर पहुंचने के अवसर के साथ-साथ उच्च सामाजिक प्रतिष्ठा भी मिलती है। ज़्यादातर विद्यार्थियों से सिविल सेवा में जाना चाहने या आईएएस बनना चाहने का कारण पूछे जाने पर इसका जवाब देश की सेवा ही होता है। इनफैक्ट बहुत से विद्यार्थी वास्तव में देश की सेवा करने के लिए ही सिविल सेवा से जुड़ना चाहते हैं। सिविल सेवा में आईएएस अधिकारियों के पास ऐसी शक्तियां होती हैं, ऐसे कार्य क्षेत्र होते हैं जिनसे वो ग्राउंड लेवल पर काम करके वास्तव में बदलाव करके देश की सेवा कर सकते हैं, उसकी क्षमता वो रखते हैं। नीति निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के कारण आईएएस ऑफिसर भी नीतिगत सुधारों के मूर्त रूप प्रदान कर सकते हैं। आईएएस ऑफिसर्स की प्रशासनिक शक्तियों का सही से इस्तेमाल किया जाए तो वो समाज को बदल सकते हैं और इससे जुड़ा यही वजह है कि बड़े बदलाव या कुछ अच्छा कर गुजरने की चाह रखने वाले युवा भी इस आईएएस की नौकरी की ओर आकर्षित होते हैं और इस बड़ी भूमिका में खुद को शामिल करने के लिए सिविल सेवा की परीक्षा में बैठते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे ज़रूर शेयर कर लें और आपके पास हमारे लिए कोई सवाल हो या सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बता दें। तो जल्द ही आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए टॉपिक पर एक नए वीडियो के साथ। देखते रहिए Prabhat Exam. नमस्कार।